om shanti. आज आदरणीय भाई साहब के लिए सोच चल रहा था कि क्या उनके बारे में कहें और क्या ना कहें, क्योंकि वो ऐसी महान शख्सियत थी जिन्होंने पल पल आगे बढ़ाने का प्रयास सदा किया। मुझे याद आता है मेरा बचपन, जब मैं छोटी सी आयु में मधुबन पांडव भवन में आती थी, भाई साहब ऑफिस में बैठा करते थे, कभी बाहर मिला करते थे, लेकिन हर रोज़ बुला कर के प्यार से बातें करना, प्यार से टोली खिलाना। उनको पता था कि मुझे दूध की ही टोली पसंद है। वो सदा कहते थे, अभी मंगवाता हूँ पेड़ा, अभी देता हूँ पेड़ा, मैं तुमको चॉकलेट खिलाता हूँ। और मैं कहा करती थी, ये कोई चॉकलेट है, मुझे बहलाते हो? तो कहते थे, देखो तुमको पता नहीं है, ये वाइट चॉकलेट है। मुझे याद आता है मैं प्यार से जब भी उनसे मिला करती थी, जब पहली बार बच्चों के प्रोग्राम में मैं उनके साथ साथ रही तो मैंने उनको अंकल कहना प्रारंभ किया। जहाँ तक मुझे ख्याल है, मैं ही वो पहला बच्चा थी जिसने जिसने उनको अंकल कहा। और जब वो पेड़ा देते थे और कहते थे मैं वाइट चॉकलेट देता हूँ, तो मैं कहती थी अब आपका नाम अंकल चॉकलेट। तो मैं उनको कई बार हंसी हंसी में अंकल चॉकलेट भी कह दिया करती थी कि आप मुझे चॉकलेट देते हो, वाइट चॉकलेट देते हो, तो आप अंकल चॉकलेट। तो इस तरह से उनका प्यार से बच्चों से मिलना, अब तो ऐसा लगता है कि इतना प्यार से, इतना उन्होंने बच्चों को प्यार दिया और सम्मान दिया। छोटी-छोटी बच्चों की दिक्कतें भी सुनी उन्होंने। मैं यहाँ दो-दो मास मधुबन में रहती थी, कभी भी उनके पास आकर कहा करती थी, अंकल अंकल आज ऐसा हो गया, आज ये प्रॉब्लम आ गई। इतना प्यार से सहलाते हुए बोलते थे, अरे ये कोई प्रॉब्लम है, ये तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, इसका तो ये सल्यूशन है, क्या तुमने सोचा नहीं? तो इस तरह से हर घड़ी सॉल्यूशंस मैंने उनको सदा बड़ों के साथ भी जब करीबी से देखा तो सदा यही देखा कि हर घड़ी वो समाधान देते थे। उनको कोई बात समस्या समस्या महसूस करने ही नहीं देते थे।
और जब हम धीरे धीरे बड़े हुए तो भी हमने देखा कि वो कितना प्यार से आगे के लिए मोटिवेशन, उत्साह भरते थे। मुझे सदा कहा करते थे, तुमने बचपन से पालना दादियों के लिए प्यार लिया है, तुम्हें तो बाबा की हर पल सेवा करते हुए सबूत देना है, सबूत तो जरूर देना है, बाबा के घर की पालना है, देना ही पड़ेगा। <clears throat> ऐसा कहते थे, देना ही पड़ेगा, निश्चित है। तो हर घड़ी को निश्चित मानते थे। साथ ही साथ वो पूरे परिवार को भी स्नेह प्यार देना, एक एक से मिलना। जब भी उनसे कहें अंकल आज आपसे मिलना है, आज फलाने को मिलाना चाहते हैं, इस बार हमारे साथ ये मेहमान आए हुए हैं, इनसे मिलाना है, ये बड़ी बड़ी पोजीशन वाले लोग हैं, कोई इस प्रकार की अगर हम उनसे बात करते थे तो बोलते थे चले आओ, क्या पूछना है, बाबा का दर खुला है, आ जाओ। तो इस प्रकार से वो सदा वेलकम किया करते थे। और ये भी मैं कह सकती हूँ, भ्राता जी गंभीरता और रमणीकता की मूरत थे। एक तरफ गंभीर, दूसरी तरफ हंसी हंसी में सब कुछ कहते थे, हंसते हुए बोलते थे। ऐसा लगता था बड़ी बात भी वो हंसते हुए कह रहे हैं, जैसे कोई बात ही ना हो। कभी उनके फेस से ये नहीं लगता था कि आगे उनके कोई समस्या है, कोई परेशानी है। हालांकि यज्ञ की अनेक बातों को डील करते हुए सदा आगे बढ़ रहे थे, लेकिन ऐसा महसूस नहीं होने देते थे कि आज इतनी समस्याएं उनके आगे हैं, आज परेशानियां हैं, उनसे ना मिले, उनको छोड़ें अकेला, ताकि वो सोच पाएं, समझ पाएं। लेकिन नहीं, हर घड़ी हंसते हुए, हर घड़ी प्यार से, हर घड़ी सहजता के भाव से मिलते थे। और जिससे मिलते थे, चाहे किसी की शिकायत भी हो, उसको भी कभी ऐसे महसूस होने नहीं दिया कि तुम्हारी ये शिकायत आई है। उसको भी प्यार से बोलते थे, अरे भाई क्या बात है, क्या दिक्कत है, क्या बात है। तो ऐसे लगता था जैसे उनके अलावा कोई और उनका सगा नहीं। करीबी का अनुभव कराते थे कि उन जैसा करीब तो कोई और नहीं। ऐसा लगता था उनसे मिलते हुए कि अपने अंदर की बात इनको कह दी जाए, सुना दी जाए, समस्या का समाधान मिलेगा, उत्साह भी मिलेगा। तो जब जब कभी इनसे मिला जाता था तो इस तरह की पालना की अनुभूति होती थी। साथ ही साथ मुझे याद आता, अभी थोड़ा समय पहले मैंने पूछा था उनसे, भाई साहब आपकी तबीयत ठीक नहीं लगती, तो बोलते थे, अरे तबीयत तो ठीक है, बस फ्रूट्स खाने पड़ते हैं, ये हरे पीले फ्रूट्स खाता रहता हूँ ताकि मेरा ये तन स्वस्थ बना रहे। इस तरह प्यार से हर बात को लेते थे, सहज लेते थे। भाई साहब का जीवन कहूँ एक तरह से सेवा भावी जीवन था। हर घड़ी वो सेवा की सोच रखते थे, कैसे नई नई सेवा हो, कैसे यज्ञ उन्नति की ओर बढ़े, सेवाओं को आगे बढ़ाया जाए। उनके अंदर में ये हर बार नई प्लानिंग का उत्साह रहता था। मीटिंग जब कभी वार्षिक होती थी तो वो कहा करते थे, इस बार नया क्या, कोई नई बात कहो, कोई नया प्लान सुनाओ जो सबके आगे रखा जाए और नई सेवा यज्ञ में शुरू हो, इस प्रकार की सोच बताओ। तो उनके अंदर सेवा की सोच बहुत थी कि नई सेवा हो। मैंने उनको दादियों के साथ भी देखा, बड़ी दादी के साथ, दादी प्रकाश मणि के साथ। दादी जी का कंधे से कंधा मिला के वे वो चलते थे। दादियों के साथ सदा उनको मैंने हाँ जी करते हुए देखा। कभी भी दादी जी के साथ खड़े होते थे और दादी कोई बात कहती थी तो सदा कहते थे, हाँ जी दादी हो जाएगा, दादी ये तो हुआ पड़ा है, दादी ये क्या बड़ी बात है। तो इस तरह से जब भी दादी ने मेले की बात की, लाखों लोगों को इकट्ठा करके कार्यक्रम करने की बात कही, प्रोजेक्ट्स बनाने की, तो दादी को कहते थे, बाबा ने भी कहा होना ही है और आपकी ये बात आई है आपके मन में तो बिल्कुल हुआ पड़ा है। इस तरह की उमंग से हर बात के लिए हाँ कहना, ये मैंने उनको देखा है। अक्सर करके हर बात के लिए हाँ हर व्यक्ति नहीं कह पाता, कभी हाँ कभी ना या सोच में दिखाई पड़ता है। लेकिन भाई साहब को कभी ऐसे नहीं देखा कि कभी ना कह दी जाए या कभी सोच में। वो बच्चों तक को हाँ कह देते थे तो दादियों की तो बात ही न्यारी थी। तो मैंने उनको बहुत प्यार से सबको डील करते हुए भी देखा, चाहे वो मेहमानों से मिले तो भी गर्म जोशी के साथ मिले, और जब जब किसको भी वक्त देते थे मिलने का तो ऐसा महसूस होता था तृप्त करके भेज रहे हैं। सदा तृप्त किया, समय दिया, ऐसे नहीं कि अभी मेरे पास समय पूरा हुआ जल्दी है, कभी ऐसा महसूस नहीं होने देते थे। हर एक को समय देते थे और समय दे करके ऐसे तृप्त करके भेजते थे जैसे हाँ बहुत भरपूर हो गए। भाई साहब ने बहुत प्यार से मुलाकात की, तृप्त किया। हर एक को टोली देना ये उनकी खासियत थी कि भाई कोई भी आया उनके द्वार पर, लेकिन टोली शुरू से मैंने देखा हर एक बार उनके पास डिब्बा रहता था और वो खोलते थे, अरे टोली तो लेके जाओ बहनों, टोली तो लो। तो इस तरीके से बहुत प्यार से वो डील किया करते थे। मैंने ये भी महसूस किया है कि भाई साहब जब भी कभी कोई गलती भी करके आता था और वो कहता भी था कि भाई साहब ये भूल हो गई, लेकिन वो कहा करते थे, अरे भूल हो गई कोई बात नहीं, अब आगे बढ़ना है और बढ़ाना है, इसको यहीं फिनिश करो, यहीं पूरा करो, फुल स्टॉप लगाओ। तो इस तरीके से देखा भाई साहब सदा सबको प्यार से आगे बढ़ाते हुए, उमंग उत्साह भरते हुए उन्होंने सबको साथ लेकर के बढ़ाया है। तो ऐसी आदरणीय श्रेष्ठ आत्मा का तो क्या कहें, शुक्र करें, दिल से शुक्रिया है जो आपने हमें दिया है। मैं समझती हूँ कि हम आपकी शिक्षाओं को लेते हुए सदा आगे बढ़ेंगे, औरों को आगे लेकर के चलेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया और मैं सम्मान दिल से करती हूँ, नमन करती हूँ ऐसी आत्मा को। om shanti.